मनो विज्ञान के आधार पर हमारे दिमाग के सामानेता दो ही भाग है पहला conscious mind या छेतन मन या सचेत मन तथा दूसरा सब conscious mind या अवचेतन मन या अचेत मन आज हम अपने इस एपिसोड में अपने दिमाग के इनी दो भागो के उपर चर्चा करेंगे नमस्कार दोस्तों मैं हूँ आपका दोस्त सुधीप और आप देख रहे हैं सूट टॉक्स वीडियो सुरू करने से पहले आपसे एक निवेधन है कि वीडियो को पूरा देखिएगा क्योंकि इस वीडियो के हर एक सेकेंड में आपके लिए ऐसी ऐसी खास बाते मैं बताने जा रहा हूँ जो आपके लाइफ में आपको उस उच सिखर तक ले जाने में मददगार साबित होंगी जिस उचाई को हर एक मनुष्य पाने की एक्छा रखता है अगर वीडियो अच्छा लगे तो इसे लाइक कर अपने दोस्तों और पड़ेजनों के पास भी सेयर करें ताकि वे भी इस जानकारी को जान पाएं तो चलिए आपका समय कम लेते हुए वीडियो को सुरू करते हैं हमारे दिमाग के दोनों भाग यानि conscious mind और subconscious mind ये दोनों मिलकर हमारे जीवन को सुचारू रूप से चलाते हैं हम अपनी लाइफ में जो भी कुछ कर रहे होते हैं जो हमें पता है वो या जो हमें नहीं पता है वो भी मिन्स हम जागते हुए कोई कारे करें या सोय हुए हूँ हम आज सब कुछ सुच समझ कर कोई कारे करें या बचपन में नासमझी में कोई कारे किये हूँ हमारे जनम से मरन तक के सारे कृत हमारे दिमाग के इनी दो हिस्सो यानि चेतन मन और अब चेतन मन यानि conscious mind और subconscious mind के दोड़ा ही नियंतरित किये जाते हैं जो कारे हम सुच समझ कर करते हैं उनका controlling हमारा conscious mind करता है तथा जो कारे हम आदत यानि habit के आधार पर करते हैं उसका controlling हमारा subconscious mind करता है दोस्तों अगर दिमाग के इन दोनों हिस्सों की तुलना करें तो conscious mind की अपेक्षा सब conscious mind बहुत ही खास होता है क्योंकि हमारे conscious mind की अपेक्षा subconscious mind 30,000 गुना ज़्यादा 37 साली होता है तथा हमारे life के लगभग 90% decision हमारा subconscious mind ही लेता है और मातर 10 पर 60 decision का controlling conscious mind के पास होता है कहने का मतलब हमारे दिमाग के असल power हमारे subconscious mind के पास ही होती है परन्तों फिर भी हमारे द्यानिक जीवन यानि आदत से related जितनी भी बाते होती है उन्हें subconscious mind, conscious mind के experience के आधार पढ़ ही गरान करता है मेरा मतलब कोई भी बाते हमारे subconscious mind तक conscious mind के रास्ते होकर ही जाती है हमारा conscious mind हमारे subconscious mind के gate keeper की तरह काड़ करता है अब अगर बात करें सरीर के उन operations की जो हमारे नियंतरण में नहीं होते लाइक दिल का निश्चित और नियमित रूप से एवरेज प्रती मिनट 72 बार धरकना प्रती मिनट 16 से 20 बार सांस लेना हमारे body temperature का ओसतन 37 degree होना रक्त वाहिकाओं में खून का एक निश्चित circulation, काकरम और निर्धाडित समय हमारे पूरे सरीर में प्रती सेकंड बिलियन्स operations इन सभी बातों का controlling हमारा subconscious mind ही करता है इस तरह subconscious mind को हमारे दिमाग का power house कहना सरवता उचित ही होगा वे सभी कारे जो हम experience के आधार पे करते हैं जैसे खाना सुरू करते वक्त हम जिस हाथ से खाना खाते हैं उसी हाथ का हर बार आगे बढ़ाना जब हम जूता पहनते हैं तो उसी पैर में पहले जूता पहनना जिसमें हम हमेशा पहले पहना करते हैं और भी इसी तरह के जितने भी आदत से संबंधित कारे हैं, इन सभी का कंट्रोलिंग हमारा सब कॉंशियस माइंड ही करता है। अगर हम कोई अन्यकार करते हुए भी ये कारे करें, तो हम पाएंगे कि सभी क्रियाय हमेशा सही-सही और सीक्वेंस में होंगी। इनमें किसी भी तरह का disorder उत्पन नहीं होगा कहने का तात पर यह है कि अगर हम अपनी life से related अच्छी और सही बातों को अपने subconscious mind तक किसी विधी पहुचा दे तो दुनिया के कोई तागत उसे पूरा करने से नहीं रोख सकती वोई बात अच्छी है या बुरी इसका फैसला हमारा conscious mind करता है subconscious mind अच्छाई या बुराई में फर्क नहीं कर सकता मतलब अगर हम किसी अच्छी बातों को बार बार सूचते हैं और करते हैं हमारा subconscious mind उसे ग्रहन कर लेता है और वो उसे reality में convert करना सुरू कर देता है और अगर हम कोई बुरी बात को बार-बार सूचते या करते हैं तो हमारा subconscious mind उसी पर focus करने लगता है और हमारी life बुरी होने लगती है जो लोग अच्छे वाता वरण में अच्छे लोगों के साथ रहते हैं उनकी life अच्छी होती जाती है और इसके विपरीत जो लोग बुरे वाता वरण में बुरे लोगों के साथ रहते हैं उनके मन में नकारात्मक विचार आते रहते हैं और उनकी life और बुरी होती जाती है ऐसा इसलिए होता है क्योंकि जो हमारा conscious mind subconscious mind को बार-बार कहता है उसे हमारा subconscious mind सही मान लेता है इसलिए हमें चाहिए होता है कि हम अपने मन में अच्छे-च्छे विचार लाएं अच्छे कारे करें अच्छे लोगों के साथ रहें positive thinking रखें बुराई, बुरी सोच, बुरे लोगों से दूर रहना चाहिए तथा मन में negative विचार नहीं लाना चाहिए अगर बात करें सब conscious mind के power की तो यहां असीमित और अनन्त होती है यह ब्रमांड से उर्जा प्राप्त करती है यह दुनिया में किसी भी बात को पूड़ा करने के इक्ष्यमता रखती है अगर कोई व्यक्ति अपने इस भाग तक सिर्फ उचित और नैतिक तथा growing विचारों को भेजने का technique सीख ले तो उसे life में सब कुछ मैंने कहा सब कुछ everything achieve कर सकते है फिर उसके लिए दुनिया में कोई भी बात नामूमकी नहीं होगी अब आप सोच रहे होंगे वाओ यह तो बहुत अच्छी बात है तो चलिए आपको उस सबसे खास technique के बाड़े में बताते हैं जिससे आप अपने subconscious mind को hack कर सकते है उस खास technique का नामे affirmation मतलब दृठ निश्चे या विश्वास या दृठ संकल्प mind को hack करने के और भी कई technique हैं बट मनों के ज्ञान सास्तरी affirmation को ही सबसे उचित और अच्छा तड़िका मानते हैं अब आप सोच रहे होंगे कि अबे क्या बकवास कर रहा है या मैंने तो life में कई दृठ निश्चे किये हैं परन्तु वो आदत तो बन नहीं पाई तो दोस्त आपको बताना चाहूंगा conscious mind कोई छोटा मोटा gate की पर थोड़ी ना है जो किसी भी बात को यूही सब conscious mind तक जाने देगा conscious mind उसी बात को सब conscious mind तक जाने देता है जो conscious mind को उचित लगती है और बार बार दृठ निश्चे संकल के साथ दोड़ाई जाती है प्याने का मतलब यह है कि अगर आप एक student है तो आप खुद को बोल कर कहो कि पढ़ाई बहुत अच्छी चीज है यह तो बहुत आसान है यह तो बस मेरे बायाहत का खेल है मैं एक्जाम में टॉप करता हूँ इसी तरह कि और भी अच्छी अच्छी positive बातें खुद से share कीजिए खुद को कहिए कहिए का मतलब सिर्फ कहिए नहीं इसे संकल्पित होकर द्रिठता से कहिए अंदर से feel कीजिए और एक बार नहीं जब कभी आप अकेले हों आपका मन सान्त हो इसे बार बार feelings के साथ दिमाग को focus करके दोराईए कुछ समय और दिन बीतने के पस्चात आप पाओगे कि पढ़ाई में आपका मन सच में लगने लगा है ये आपके लिए बहुत आसान हो गया है तथा आप अपने क्लास में भी टॉप करने लगे हो इसी तरह life में आप जो कुछ भी achieve करना चाहते हो उसे अंदर से feel करके बार बार दुराओ और खुद को कोओ conscious mind को बार बार reminder दो कि हाँ मुझे ये चाहिए तो एक समय ऐसा आएगा जब इस बात को conscious mind आपके सब conscious mind तक भेज देगा For example आपके मन में है कि आपको एक अमीर आदमी बनना है तो आप feel करो कि आप अमीर आदमी बन गये हो आपके पास असीमित पैसे और आशो आराम के शामान उपलब्ध है अगर आप ऐसा बार बार सोचोगे न बिल्कुल अंदर से feel करके तो conscious mind इस information को subconscious mind के पास भेज देगा और एक बार ऐसा हो गया तो उसके बार आपका subconscious mind यूनिवर्स से उन तथियों को आपके लिए इकठा करना सुरू कर देगा जो आपको अमीर बनाने के लिए जरूरी है और आपको अमीर बनाने के लिए पैसा कमाने के हचारों रास्ते आपका subconscious mind आपको दिखाने लएगा और एक नए एक दिन आपको वो आपको मनुष्य के दिमाग से संबंधित यह जयनकारी पसंद आई होगी और आपको जरूर कुछ नया सीखने को मिला होगा अगर ऐसा है तो वीडियो को लाइक और सेर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें क्योंकि यह चैनल अभी बिल्कुल नया है अता आगे भी ऐसे ही इंट्रस्टिंग जानकारी लाते रहने के लिए हमें आपके प्यार और सपोर्ट की बहुत अविश्यक्ता है अगर इस वीडियो के लिए आपका कोई सुझाव हो तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं वीडियो देखने का आपका बहुत बहुत धन्यवाद मिलते हैं किसी अन्य नय इंट्रस्टिंग वीडियो के साथ जैहन वंदे मातरम जै भारत